ज्वाली उपमंडल के अंत्रगत भारी बारिश में नया अंगल गाउं में एक पहाडी किसकनी शुरू हो गई जिससे गाउं के दो दर्जन घरों को खत्रा पैदा हो गया है इसी पहाडी से कई स्थानिय वासियों को भारी नुकसान हुआ था जिससे चिंतिद लोगों ने पंचायत प्रधान उशा गुलेरिया के माध्यम से सान्य विधायक अरजुन सिंग को इस बारे में सूशना दी जिस पर विधायक तुरंद कारवाई करते हुए SDM जवाली आरुन शर्मा जी को निर्देश दिये इसके साथ SDM अरुन शर्मा जी ने अपने प्रशासनिक अधिकारियों से इत मोके पर पहुँचे तथा मोके का मुआयना किया उन्होंने बताया कि यह स्लाइडिंग भूमी अभीर याशी इलाके से तकरीबन 400 मीटर दूर है जो कि दीरे दीरे आगे बढ़ रही है उन्होंने कहा कि यह स्लाइडिंग आगे आती है तो इससे तकरीबन 25-30 घरों को खत्रा हो सकता है उन्होंने सभी सान्य वासियों को रात को अलर्ट रहने के लिए कहा और इसके साथ ही उन्होंने पुलिस विभाग को हर समय खत्रे को भापने के लिए हाई अलर्ट के लिए कहा है SDMN अरुशर्मा जी ने कहा कि यदि यह स्लाइडिंग नहीं रुखती है तो विभाग द्वारा उसके जद में आने वाले घरों को खाली करवा दिया जाएगा कि क्रीमन ने को एक किलमेटर गारी है जो स्लाइट से प्रभादित है और उपर से एक वाटर पाइप निकल रही है जो अगे पूरे गांपो पानी स्प्लाई होता है वो आई-पी चोड़ा ने बंद कर दी है और काफी पेड़े बारे गिरे हुए है तो वहां से जो अबादी है वो क्रीमन 400 मेटर दूर है तो वहां पे मौकवे प्रधान भी थे सब लोग थे तो मैं जरा वांसियो से मैं बोला आए था कि आप इस थोड़ा विजलेंट रहे हैं अभी थोड़ा दूर है और जैसी आपको इसमें और कोई इन्फरमिशन मिलती है वह एकम से प्रिशाशन को सूचित करें मैं हो सकते आज मैं फिर जाओं चकेंग करने एक बार प्रभी तक हुई सूचिन मेरे पर भी आई नहीं है कि कुछ जोटना वहां कुई है तो लोगों को एतियाद रखने के लिए वहां कह भी गया है और अगर और और नीचे गवाता है तो वहां पर जितना गाउं है वो ख